Hello everyone, good morning. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। सो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे Lekhpal bharti परीक्षा एवं lowerpcs, ठीक है, UPSSSC मेंस परीक्षा के लिए, जिसमें आपके 40 जीके एवं जीएस के क्वेश्चन शामिल हैं। सो अगर आप आरओ की तैयारी करें तो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीके एवं जीएस। तो आइए शुरू करते हैं इसके पहला क्वेश्चन, साथ में आप भी सॉल्व करते हैं। देखिए 40 में कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। Okay so friend, first question है, नालंदा परियोजना किस मंत्रालय की परियोजना है? तब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी अल्पसंख्यक मामले की। ठीक है, इसकी शुरुआत हुई थी 4 मार्च 2014 को। देखिए डेट याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिका किसने लिखी थी? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू, यानी मैगस्थनीज ने। ठीक, वे रोमन काल के दौरान एक प्रसिद्ध यूनानी एवं इतिहासकार, दार्शनिक और राजनीतिक थे। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में वे एक यूनानी राजदूत के रूप में ठहरे थे। समझ गए? चलिए अगला क्वेश्चन है, फ्रांसीसी क्रांति का नारा क्या था? यहाँ पे बात हो रही है फ्रांसीसी क्रांति के बारे में। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी स्वतंत्रता, समानता और बंधुता। ठीक है, इसने 1950 में लागू भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इन शब्दों को शामिल किया गया है। किसको? स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व को। समझ गए? कब? 1950 में ये हमारे हिंदुस्तान में इसको शामिल किया गया। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन, यानी ग्रीनलैंड। ठीक है, न्यू गिनिया, बोर्नियो का स्थान इसके बाद आता है। ग्रीनलैंड आइसलैंड के उत्तर पश्चिम और कनाडा के उत्तर पूर्व में आर्कटिक महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर के बीच में स्थित है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कॉफी की खेती के लिए सबसे उपयुक्त क्षेत्र कौन सा है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी दक्षिण का पठार। अगर हम बात करें तो भारत में कॉफी उत्पादन के लिए दक्कन का पठार एक आदर्श है। समझ गए, उपयुक्त स्थान माना जाता है। भारत में कॉफी का उत्पादन विशेष रूप से दक्षिण भारत के तीन क्षेत्र कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में किया जाता है। ये तीनों राज्य भारत के प्रमुख कॉफी उत्पादक राज्य कौन सा? कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। ओके भैया, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु की आर्द्रता ह्यूमिडिटी किस पर निर्भर करती है? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी सभी पे, स्थान, टेम्परेचर एवं मौसम पे।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, तिलहन जो खाद्य नहीं है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू बिनौला। कॉटन सीड एक अखाद्य ऑयल सीड है। गौशीपोल एक विषैला पदार्थ होता है, समझ गए। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मसाई निम्नलिखित में से किसकी आदिम जनजाति है? यहाँ पे बात हो रही है मसाई की। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन फोर तंजानिया, यानी पूर्वी अफ्रीका के मसाई जनजाति के लोग दक्षिण केन्या और उत्तरी तंजानिया में महान विभ्रंश घाटी के अर्धशुष्क और शुष्क क्षेत्रों में निवास करते हैं। इस जनजाति के लोग आय के लिए विभिन्न पशुओं जैसे बकरियों और भेड़ों पर निर्भर रहते हैं। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फल के बीज उसके बाहर की ओर होता है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन यानी स्ट्रॉबेरी, सभी को मालूम होगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की विशेषता क्या है? देखिए अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी अधिकतम जैव विविधता। ठीक है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन जैव विविधता का उच्च स्तर दर्शाते हैं। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन एवं सूची टू में मेल कर दीजिए। ओके, तो देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, चौथा ऑप्शन आपका सही होगा, यानी दूसरा, चौथा, पहला और तीसरा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांडला निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? यहाँ पे बात हो रही है कांडला की। ठीक है, कांडला का नाम भी चेंज हो चुका है, आप लोग को मालूम होना चाहिए। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए। गुजरात में भारत और एशिया का प्रथम निर्यात प्रक्रिया वाला क्षेत्र यानी ईपीजेड था, 1965 में इसे स्थापित किया गया। डेट याद रखिएगा 1965 इसे राइट ऑप्शन होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, पहली बार एक सांसद यानी विधायक को इस आधार पर सदन की सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया कि वे इसकी अनुमति के बिना इसकी 60 लगातार बैठकों में अनुपस्थित रहे, वो सदस्य थे। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन यानी राज्यसभा के। समझ गए, राज्यसभा के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यानी आर्टिकल संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्र का आधार से संबंधित है भैया? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी अनुच्छेद 134 ए को मिलाकर अनुच्छेद 132 को पढ़ना। समझ गए, सर्वोच्च न्यायालय की अपीलीय अधिकारिता में वृद्धि होती है इसको पढ़ने से। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कार्यक्रमों में से किसे स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में सम्मिलित नहीं किया गया है?
सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी जे आर वाई। ओके, एक अप्रैल 1999 को भारत सरकार ने ग्रामीण क्षेत्र के गरीबों के विकास के लिए स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना की शुरुआत की थी। कब की थी? 1999। कभी भी इसको मैचिंग के लिए भी ये आता। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ पे नहीं है शब्द, ध्यान दीजिएगा। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन यानी एड्रियाटिक सागर की रानी रोम। ठीक है, वेनिस को queen of the Adriatic sea कहा जाता है, यहाँ पे होगा आपका वेनिस। ठीक है, रोम नहीं होगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन है सभी व्यापारी मूल्य बढ़ोतरी से लाभ कमाते हैं, कारण मूल्य बढ़ोतरी के कारण ग्राहकों को अपनी आवश्यकताओं में कटौती करनी पड़ती है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू यानी ए तथा आर दोनों सही, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते क्योंकि, यहाँ पे चंद्रमा के बारे में बात हो रही है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू, चंद्रमा में वायुमंडल नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विस्फोटक नहीं है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन फोर नाइट्रोक्लोरोफार्म, ये विस्फोटक नहीं है। एक ये निश्चेतक यानी एंटी एस्थेटिक्स है जो ऑपरेशन के पूर्व मरीज को बेहोश करने के लिए दिया जाता है नाइट्रोक्लोरोफार्म को। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, यानी कौन सा सही नहीं है। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन यानी फ्लोरीन्स, फ्लोरीन युक्त कार्बनिक यौगिक। भैया कार्बन डाइऑक्साइड एक रंगहीन गंधहीन गैस है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड कितना 0.03% होता है। समझ गए, फ्लोरीन्स एक आयल का रूप है। फ्लोरीन्स क्या है? ये एक आयल का रूप है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसके लिए उद्यमी हेल्पलाइन स्थापित की गई? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन यानी सूक्ष्म लघु एवं माध्यम उपक्रमों के लिए। अगला क्वेश्चन है, किसके विश्व प्रसिद्ध फिल्म दी गांधी का निर्देशन किया था? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन फोर रिचर्ड एटनबरो ने। कब किया था? 1982 में। ठीक है, 1982 डेट याद रखिएगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको मैच करना ज्वालामुखी दिया हुआ है और यहाँ पे देश का नाम दिया हुआ है। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? चलिए यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा वो है आपका ऑप्शन तीन यानी दूसरा, पहला, चौथा और तीसरे की बात हो रही है। ओके, कालिमा मैक्सिको के इकतीस राज्यों में से एक है, मेरापी इंडोनेशिया का एक सक्रिय ज्वालामुखी है, ध्यान दीजिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा खेल ओलंपिक खेलों में शामिल नहीं है? तो राइट ऑप्शन होगा क्रिकेट। ठीक है, जो अभी तक शामिल नहीं किया गया है।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने श्रीलंका में बौद्ध प्रचारक भेजा था? भैया देखिए ध्यान से और काफ़ी इंटरेस्टिंग होके आपको पढ़ाई करनी है, क्योंकि आपको अगर क्वालिफाई करना है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन तीन, यानी अशोक की बात हो रही है। कब भेजा था भैया? दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व में भेजा था। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में से किसकी समुद्र तट रेखा सर्वाधिक लंबी है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू, यानी कनाडा की। कनाडा की तटरेखा सबसे अधिक लंबी है। रूस क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पे है, समझ गए? इंडोनेशिया दूसरे और रूस तीसरे पे है, सॉरी। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाह्यान ने डैश के शासनकाल में भारत की यात्रा की। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू, चंद्रगुप्त सेकंड की बात हो रही है। कब किया था? तीन सौ निन्यानवे में, ठीक है, तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह ईस्वी में गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय के समय। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्नियर ने डैश के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी औरंगजेब। कब किया था? सोलह सौ छप्पन से सत्रह सौ सत्रह ईस्वी के बीच। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा स्थित है, कहाँ पे स्थित है? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, ठीक है, दिल्ली में। कब? पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा स्वाधीनता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है? महात्मा गांधी, लोकमान्य तिलक, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू। चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का महात्मा गांधी, लोकमान्य तिलक, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, किसने कहा स्वाधीनता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है? ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम लागू हुआ। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू, उन्नीस सौ पैंतीस में। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे कायदे आजम के नाम से भी जाना जाता था? सो राइट ऑप्शन होगा Mohammad Ali Jinnah. Option one is right option. So next question है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो राइट ऑप्शन होगा सर सैयद अहमद ने। कब किया था? उन्नीस सौ इक्कीस में। ये डेट याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ इक्कीस में। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं, यानी कौन मैच नहीं कर रहा है? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू, फाइव फ्लावर झील, ठीक है, हुआन मंगोलिया। ये फाइव फ्लावर ब्लैक चीन के झी युझाइगोन नेशनल पार्क में स्थित है, ठीक है, कहाँ पे है? चीन में। फाइव फ्लावर झील कहाँ पे आपके है? चाइना में भैया। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला आणविक परीक्षण कहाँ किया गया था?
यहाँ पे बात हो रही है भारत के बारे में। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू, यानी पोखरन में। कब किया था? 1974 में। डेट आ रखिएगा, 1974 में हुआ था भैया। पोखरन कहाँ पे है? राजस्थान में है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी तारीख मधुमेह दिवस यानी डायबिटीज के रूप में जानी जाती है? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी 14 नवंबर की बात हो रही है यहाँ पे। कब शुरू किया गया था? 1991 में, ठीक है, मनाया जाता है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने शुरू किया। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनसबदारी प्रथा की स्थापना की गई। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन, यानी अकबर द्वारा। कब किया गया था? 1542 से 1660 ये अकबर का शासन काल था। दैत मनसब प्रथा थी। जात शब्द से व्यक्ति के वेतन तथा पद की स्थिति का बोध होता था। समझ गए? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया के उपचार के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन, यानी कुनैन का। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीएसई ग्रीनेक्स में कितनी कंपनियां सम्मिलित हैं? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन, यानी 25। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, परजीवी है, परजीवी के बारे में बात हो रही है। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन टू, यूकैरियोटिक कोशिकाएं। परजीवी यूकैरियोटिक कोशिकाएं वे क्या है कि कवक जो दूसरे जीवों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं उन्हें परजीवी पैरासाइट कहते हैं। समझ गए? चलिए अगला क्वेश्चन है, कच्छ का रण है, ठीक है, कच्छ के रण के बारे में बात हो रही है तो ऑप्शन वन यानी क्षारीय दलदल है। कच्छ का रण एक क्षारीय दलदल है जो गुजरात राज्य में कच्छ की खाड़ी के उत्तर में स्थित है। आंतरिक जल प्रवाह के कारण यह एक नमकीन क्षारीय दलदली भाग है जिसमें लूनी तथा अन्य छोटी नदियां गिरकर सूखती है। समझ गए? सो फ्रेंड ये रही वीडियो। वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में हाँ, आपके कितने कट ऑफ जा रहे हैं उसको भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। साथ में आप किस स्टेट से हैं, किस ज़िले से हैं, ठीक है, और किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, ठीक, ये भी कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ठीक है। अगर आप आर ओ यानी समीक्षाधिकारी की तैयारी कर रहे हैं या फिर यूके पीसीएस lowerpcs की तैयारी कर रहे हैं यानी उत्तराखंड की, तो भी आपको लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी सभी के लिए। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, thanks, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।